सुविधाएं नगण्य हैं। तो हर दिन नए नए करों को लादा जा रहा है लोगों पर।
मैडम, चुनाव का समय बहुत नज़दीक है, मतदान का समय बहुत नज़दीक है, कैसा समय बीत रहा है, कैसे आप लोगों के पास जा रही है, क्या इस वक्त का दिनचर्या आपके साथ है, ये बताइए।
मैं सुबह उठती हूँ, पूजा करके डोर टू डोर के लिए निकल जाती हूँ और उसके बाद में जनता लोग मेरा बहुत सपोर्ट कर रहे हैं और मेरा ग्रुप तीन चार है, सब हम लोग निकलते हैं डोर टू डोर जाकर और जनता बहुत सपोर्ट कर रही है और जीत का हंड्रेड परसेंट
हम्म, अस्वस्थ
अस्वस्थ हैं
आश्वस्त है।
जी मैडम, ये बताइए कि जल जमाव की समस्या इस वक्त पूरे राजधानी में, खास करके पटना में बहुत महत्वपूर्ण है और आप जिस इलाके से रहती हैं, निवास करती हैं, वहाँ जल जमाव से दो चार लोगों को आना, आना पड़ता है, तो ये मुख्य बिंदु को आप किस नज़र में देखती हैं और कैसे इसका निदान आप करेंगी?
सबसे पह सबसे पहले तो मैं जल जमाव जल जमाव जो हो रहा है कंकड़बाग में, मैं एक गृहिणी होकर ये झेल रही हूँ बहुत दिन से और मैं पहला इसी का समाधान निकालूंगी, जल जमाव नहीं हो कंकड़बाग में।
हम्म, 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 जी। हम्म, बिल्कुल।
इसलिए
पूरे शहर में।
पूरे शहर में।
पूरे शहर में
हम्म, जल जमाव की हम्म, निदान करेंगे।
जल जमाव का स्थिति जो है उसका निदान मैं करूँगी। हाँ, अभी तो सभी जनता से हम मिलने जा रहे हैं डोर टू डोर।
हम्म,
और सबसे पहली प्राथमिकता है महिलाओं के लिए पिंक टॉयलेट बनवाना, महिलाओं के सुरक्षा के लिए सीसीटीवी कैमरा और स्ट्रीट लाइट का व्यवस्था करना, जल जमाव के लिए निजात दिलवाना, सभी वार्ड में प्राथमिक विद्यालय बनवाना और सभी वार्ड में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बनवाना और पटना को स्वच्छ, सुंदर और सुरक्षित करना, ये मेरा। हाँ, महिलाओं के सुरक्षा के लिए सीसीटीवी कैमरा हर जगह जगह पर, स्ट्रीट लाइट होगा। मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगी, मेरा काम देखिएगा, मेरा काम बोलेगा। मेरे आ, हम इस चैनल के माध्यम से सारे जनता को यही संदेश देना चाहती हूँ।
देखिए, मत, patna mayor election की तैयारी में जनवरी से लगे हुए हैं। हम पहले प्रत्याशी थे, नए तरीके से चुनाव का घोषणा होते के साथ पहला तैयारी और पहले उम्मीदवार के तौर पर शहर में घूमना हमने शुरू किया था और आज लगभग आठ से नौ महीने हो रहे हैं। शहर के मुद्दों को बहुत ही बारीकी के साथ शहर के लोगों के बीच घूमने के बाद शहर के प्रमुख मुद्दों के बारे में जानकारियां मुझे मिली और इन आठ नौ महीनों में किस किस तरीके से मैं उन समस्याओं को निपटाऊंगा और कैसे शहर का स्वरूप बदलेगा, ये तैयारियां मेरी आठ नौ महीने से चल रही थी। दुर्भाग्यवश कहिए या सौभाग्यवश कहिए कि एकाएक जो है ये अधिसूचना जारी हुआ कि ये महिला आरक्षित कर दिया गया है, और इस परिस्थिति में शहर का जो दुर्दशा है उसको देखते हुए और अपने मेहनत को देखते हुए हमने अपनी धर्मपत्नी vineeta kumari को प्रत्याशी के तौर पर उतारा और मेरा जो इन आठ नौ महीनों में जो तैयारी है उसके आधार पर vineeta kumari महापौर पद पर जो चुनाव लड़ रही हैं, निश्चित तौर पर शहर के लिए सौभाग्य होगा कि vineeta kumari पटना महापौर चुनी जाती हैं। ये अभी नॉमिनेशन के बाद से हम लोगों का दिनचर्या है, चूँकि मैं एक संयुक्त तो परिवार का सदस्य हूँ, हमारा पूरा परिवार जो है चुनाव प्रचार में सुबह सुबह सक्रिय हो जाता है। परिवार और हमारे जो साथीगण हैं, हमारे समर्थक हैं, वो अलग-अलग मोहल्लों में जनसंपर्क अभियान में लगे हुए हैं।
ये बताइए कि समस्याओं की अगर हम बात कर लें तो समस्या शहर में कम नहीं है। जल समस्या हो जाए, सुरक्षा की समस्या हो जाए, महिला की समस्या, और जिस कॉलोनी में खास करके हम लोग रहते हैं वो कॉलोनी खास करके बाढ़ से हमेशा प्रभावित रहती है, छिनताई से हमेशा परेशान रहते हैं, महिलाओं अपराध की शिकार ज़्यादा होती है। तो इसको मुख्य रूप से अगर मेयर बनने के बाद किस तरह से आप उसको निभाएंगे जनता के बीच, क्योंकि मुख्य समस्या अभी यही है।
देखिए, शहर में महापौर पद पर चुनाव जीतने के बाद जो प्राथमिकताएं हैं, अब मेरी प्राथमिकताएं नहीं कहिए, मेरी धर्मपत्नी vineeta kumari जी की जो प्राथमिकताएं हैं उसमें से पहली प्राथमिकता है कि पटना नगर निगम में जो भ्रष्टाचार व्याप्त है सबसे पहले उसको नियंत्रित करना है, उस पर अंकुश लगाना है। और शहर के नागरिकों से जो पटना नगर निगम के तरफ से होल्डिंग टैक्स लिया जाता है और दावा किया जाता है सामान्य नागरिक सुविधाओं को उपलब्ध कराने का, तो सामान्य नागरिक सुविधाओं के बारे में आज तक जो मैं देख रहा हूँ या समझ पा रहा हूँ कि आज तक निगम ये बताने में असफल रहा है कि सामान्य नागरिक सुविधाएं होती क्या है। तो सबसे पहले तो शहर के नागरिकों को आम नागरिक सुविधाएं दिलाना हमारी प्राथमिकता है। वहीं दूसरी ओर जो लंबे समय से जल जमाव प्रभावित इलाके हैं उसके वैज्ञानिक समाधान में उन पूरे इलाकों में सीवरेज और ड्रेनेज जो है पूरा लाइन रिप्लेस किया जाएगा और नए तरीके से उन इलाकों में जो है जल जमाव की स्थिति को देखते हुए सारा पाइपलाइन वहाँ चेंज किया जाएगा। इसके अलावा जो सम्प हाउस है उसके कनेक्टिविटी का तैयारी हम लोग करके रखे हुए हैं। जब बगैर जल जमाव दूर किए हुए सड़कें दुरुस्त नहीं रहेंगी और न सफाई व्यवस्था आपको दिखेगी और न शहर स्मार्ट बनेगा। वहीं दूसरी ओर पचहत्तर वार्ड में गिनती के दो चार वार्ड हैं जहां निवर्तमान महापौर जो हैं और सशक्त स्थायी समिति के सदस्य हैं, उन्हीं के वार्डों में आपको विकास दिखेगा, शहर के बाकी वार्ड जो हैं उपेक्षित हैं। तो ये असमानता जो है दूर किए बगैर शहर को स्मार्ट नहीं बनाया जा सकता। जब तक पटना नगर निगम का एक एक वार्ड स्मार्ट नहीं होगा तब तक पटना शहर जो है स्मार्ट श्रेणी में कभी भी अव्वल नहीं आएगा। दूसरे तरफ से आप एक चीज़ देखिएगा कि सुविधाएं नगण्य हैं, नगर निगम के तरफ से सुविधाएं तो दी नहीं जा रही हैं, लेकिन करों का बोझ जो है लादा जा रहा है यहाँ के नागरिकों पर। पहले आपने होल्डिंग टैक्स दिया होगा, उसके बाद एडिशनल आया गार्बेज कर, गार्बेज टैक्स जो है, उसके बाद अभी जलकर का बात हो रहा है। तो हर दिन नए नए करों को लादा जा रहा है लोगों पर। तो मैं जनता को ये आश्वस्त करना चाहता हूँ कि vineeta kumari अगर मेयर चुनी जाती हैं तो माननीय प्रधानमंत्री जो हैं, लोकप्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जो घोषणा था कि एक देश एक कर, तो स्थानीय सरकार में भी एक शहर एक कर का प्रावधान हम करेंगे ताकि भ्रष्टाचार को नियंत्रित किया जा सके और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएं दी जा सके। गार्बेज मेंटेनेंस के नाम पर जो टैक्स लिया जा रहा है, ये भी लोगों के आंख में धूल झोंकने वाली बात है कि एक मोहल्ले से कूड़ा निकाल के आप दूसरे मोहल्ले में डंप कर देते हैं और जिन मोहल्लों में कूड़ा डंप किया जा रहा है वहाँ के इलाकों में जो रहने वाले लोग हैं उनकी स्थिति को देख के आप निश्चित तौर पर बहुत ही दुखी होंगे। आप उधर से गुजर जाइएगा तो बदबू आप बर्दाश्त नहीं कर पाइएगा। तो गार्बेज का कंप्लीट मैनेजमेंट हम करेंगे, उससे बिजली उत्पादन से लेके और बायोडीजल से लेके ऑर्गेनिक खाद से लेके और सीमेंट तक का उत्पादन हम उससे करेंगे। ये मेरा दावा कोई भी खोखला दावा नहीं है या लोक लुभावन नहीं है, ये सच्चाई है। बहुत सारे शहरों में इस तरीके से कचरा का जो निष्पादन किया जा रहा है इस तरीके से हो रहा है।
जी।
शहर के नागरिकों के स्वास्थ्य के दृष्टि से पर्यावरण जो है एक महत्वपूर्ण मुद्दा है और कंक्रीट के जंगल में जो शहर तब्दील होते जा रहा है, आप देखिएगा कि रेन वाटर जो हार्वेस्टिंग जो है हमारे शहर में नहीं है और भूगर्भ जल जो है लगातार नीचे निचले स्तर पर जा रहा है। इन चुनौतियों से निपटने के लिए और पर्यावरण के सुरक्षा के लिए रेन वाटर हार्वेस्टिंग का प्रोविज़न हम करेंगे। और कंक्रीट के जंगल में जो शहर तब्दील है, तो आप शहर के सभी प्रमुख मार्गों में या मोहल्लों में सड़कों के बीच जो डिवाइडर बना हुआ है उसमें हम वृक्षारोपण करेंगे और उस पेड़ पौधे का रख रखाव भी जो है नगर निगम के पैसे से नहीं होगा, हम अलग अलग औद्योगिक घरानों से हम विज्ञापन के बदले में उसका रख रखाव कराएंगे। इसके अलावा प्राथमिक स्वास्थ्य जो है बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा कि प्राथमिक स्वास्थ्य और शिक्षा भी जो है स्थानीय सरकार के अधीन आता है। अभी तक लोगों को बहुत सारे चीज़ों के बारे में जानकारी नहीं है। तो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र जो है वो उसको दुरुस्त हम करेंगे। प्राथमिक स्कूल जो है उसको दुरुस्त करेंगे। इसके अलावे जो शहर के आने वाले दिनों में 20 से 22 सालों में जो शहर की आबादी बढ़ेगी उसके अनुपात में जो हमारा जो आप इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको और दुरुस्त करेंगे। इन सारे चीज़ों के बाद ही पटना स्मार्ट बन पाएगा। आप देख रहे हैं कि बढ़ते हुए अपराध के चलते महिलाओं का जो है देर रात जो है सड़कों पर निकलना जो है नगण्य हो गया है। तो सिर्फ राज्य सरकार को कोस लेने भर से पटना नगर निगम की जवाबदेहियां कम नहीं होंगी। स्थानीय सरकार होने के चलते सीसीटीवी कैमरा जो है सार्वजनिक स्थलों पर और जो सुनसान के इलाके हैं वहाँ सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे। स्ट्रीट लाइट पर्याप्त नहीं है शहरी इलाकों में। ठीक है, नगर निगम ने स्ट्रीट लाइट का व्यवस्था किया गया है लेकिन वो पर्याप्त नहीं।
जी।
पब्लिक टॉयलेट का जहाँ तक सवाल है, आबादी के अनुपात में पब्लिक टॉयलेट नहीं है, तो इन सुविधाओं को हम बढ़ाएंगे।
जी।
और क्विक रिस्पांस टीम जो है वो चाहे ड्रिंकिंग वाटर का सवाल हो उसके लिए अलग हमारा रिस्पांस टीम होगा, या पब्लिक टॉयलेट है उसके लिए भी क्विक रिस्पांस टीम होगा, या सीसीटीवी कैमरा और स्ट्रीट लाइट है उसके लिए भी हमारा हर अंचल में व्यवस्था हम करेंगे क्विक रिस्पांस टीम का।